नमस्कार दोस्तों, valiant Organics share में हमें कई दिनों से लगातार गिरावट देखने को मिली थी, पर दोस्तों फाइनली आज के ट्रेडिंग सेशन में इस शेयर में हमें एक बहुत ही शानदार तेज़ी देखने को मिली थी। यहाँ पर हमें ऑलमोस्ट 10% का उछाल देखने को मिला है। तो दोस्तों चलिए करते हैं इस शेयर का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं कि इस शेयर में क्या यहाँ से और अच्छी तेज़ी आएगी या फिर हमें वापस गिरावट देखने को मिलेगी। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं इस शेयर में इम्पोर्टेंट सपोर्ट के बारे में, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस शेयर में जो फोर हंड्रेड रुपीज़ का लेवल है, ये लेवल एक इम्पॉर्टेंट और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। आप देखो ये वाला जो लेवल है, इस लेवल पर पहले भी इस शेयर ने कई बार सपोर्ट लिया था और दोस्तों जैसे इस शेयर ने इस सपोर्ट को तोड़ा था तो उसके बाद इस शेयर में हमें लगातार गिरावट भी देखने को मिली थी। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि फोर हंड्रेड रुपीज़ का लेवल एक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और दोस्तों अगर ये शेयर 400 का सपोर्ट तोड़ता है तो यहाँ पर दूसरा जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट है वो है थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल। आप देख सकते हो ये जो लेवल है, इसी लेवल पर इस शेयर ने सपोर्ट लिया और उसके बाद आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें एक अच्छी उछाल दिखाई। तो यहाँ पर दोस्तों 375 का सपोर्ट भी एक इम्पोर्टेंट सपोर्ट लेवल है। दोस्तों अगर हम बात करते हैं रेजिस्टेंस के बारे में, तो इस शेयर में जो एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है फोर फोर्टी फाइव रुपीज़ का लेवल। आप देख सकते हो ये वाला जो लेवल है, इस लेवल पर पहले भी इस शेयर ने रेजिस्टेंस फेस किया है और आज भी आप देख सकते हो इस शेयर ने इसी जोन में रेजिस्टेंस फेस किया। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि 445 का लेवल एक इम्पॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। आइए अब हम अप्लाई करते हैं कुछ टेक्निकल इंडिकेटर्स और देखते हैं ये इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर जब तक मैं एम ए सी डी और आर एस आई को अप्लाई कर रहा हूँ तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों ऐसे ही अपडेट्स के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोनों जो इंडिकेटर्स है वो अप्लाई हो गए हैं और आप देख सकते हो कि इस शेयर का जो एम ए सी डी इंडिकेटर है वो अभी बुलिश हो गया है और यहाँ पर आर एस आई भी आप देखो दोस्तों अभी 57 के इधर है। तो दोनों इंडिकेटर्स बुलिश दिखाई दे रहे हैं। अगर हम बात करते हैं खरीदारी करने की, तो दोस्तों यहाँ पर मुझे लगता है आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो आप इस शेयर में अभी होल्ड करके चल सकते हो। इस शेयर में खरीदारी करने का एक अच्छा मौका तभी बनेगा जब ये शेयर 445 के ऊपर जाता है। अगर ये शेयर 445 के ऊपर जाएगा तो उसके बाद ये शेयर 473 और 495 तक जा सकता है। पर दोस्तों अगर ये शेयर में हमें यहाँ से तेज़ी नहीं देखने को मिलती और अगर यहाँ से ये शेयर गिरावट में चले जाता है और 400 के नीचे चला जाएगा तो उसके बाद वापस हमें इस शेयर में गिरावट देखने को मिलेगी। क्योंकि दोस्तों अगर हम ओवरऑल ट्रेंड देखते हैं इस शेयर का थोड़ा डेली बेसिस के चार्ट पे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो अभी भी ये शेयर एक बहुत बड़े डाउन ट्रेंड में चल रहा है।
क्योंकि दोस्तों इस शेयर में लगातार गिरावट आती है, उसके बाद एक दिन तेज़ी आती है, फिर वापस इस शेयर में गिरावट ही चलती रहती है। तो यहाँ पर दोस्तों अभी भी ये शेयर एक पूरी तरीके से डाउन ट्रेंड में ही चल रहा है। तो इम्पॉर्टेंट ये है कि ये शेयर अपने और रेजिस्टेंस ब्रेक करे और बुलिश हो जाए डेली बेसिस पे। अभी फ़िलहाल दोस्तों इस शेयर ने जो आज एक बुलिश कैंडल जनरेट किया, ये एक अच्छी बात है। पर अगर हम आज की कैंडल को भी ध्यान से देखते हैं तो यहाँ पर हमें दिखता है कि जो ऊपर के लेवल्स थे वहाँ से हमें इस शेयर में सेलिंग प्रेशर देखने को मिला था। तो दोस्तों अभी भी मुझे लगता है कि आपको इस शेयर में खरीदारी इस लेवल्स पर नहीं करनी चाहिए। जब तक ये शेयर अपना रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तब तक आप खरीदारी मत कीजिए। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।